कोरुना महामारी ने पुरी देश को हिला कर रख दिया है जिसके कारण सक्त लॉकडाउन का आदेश हर राचे ने दे दिया है जार्खन में भी लॉकडाउन की अवधी और बढ़ा दी गई है और इसलिए यहां इपास के लिए ओनलाइन एपलाई करने की प्रक्रिया काफी त की ज़ुरत है तो CIN की इस खास रिपोर्ट में बताए जा रहे आसान तरीके को अच्छे से देखिए सुनिए और हो सके तो नोट भी कर लिजे ताकि आप अपना इपास एक मिनिट में हासिल कर सके तो पेश है यह खास रिपोर्ट जाने के लिए आपको जारखंड गौर्वर्मेंट का ओफिस्यल वेब्शाइड में आ जाना है जैसे कि आप देख सकते हैं जारखंड e-pass management system ठीक है और इसके लिए आपको सबसे पहला profile बनाना पड़ेगा आपको जैसे कि पता होगा कि किसी भी चीज में लॉग इन करने के आइडी पासवर्ड क्या हो सबता होती है जैसे कि यहां पर देख सकते हैं यूजर एरिया लॉग इन तो यहां पर आपको मुबाइल लंबर पासवर्ड और यह जो क्यप्चर कोड दिख रहा है यह डाल कि लोग इन करना होगा लेकिन इससे पहले आपको अपना यहां पर पूरे 27 राज्य का लिंक दिया हुआ है इसमें कुछ ऐसे राज्य है जिनका अभी एक्टिव नहीं हुआ है तो फिलाल जारखंड का लिंक अभी एक्टिव हो चुका है तो आप अनलाइन कर सकते हैं स्टेप सिंपल है तो आपको सबसे पहले अपना मुबाइल न नमबर का ऑप्शन आएगा मुबाइल नमबर को दुबारा से डालेंगे और समिट करेंगे ताकि वह कंफर्म हो जाए मुबाइल नमबर डालने के बाद यहां पर आपको अपना पासवर्ट सेट करना होगा यूजर पासवर्ट पॉलीशी जिसे कि आप देख सकते हैं यहा आपको यहां पर दिया हुआ है पहला जो अल्भावेट होगा वह कैपिटल में होगा उसके बाद स्मॉल में होगा स्पेशल कारेक्टर को यह अपको चुनना है और कुछ नमबर डालना है उसके बाद आपको समिट करना जो भी आप पासवर्ट रखना चाहते हैं आपको ए सकसफूली रजिस्टेट कैंडरी लोगें एंड अपलाइफ फॉर इपास एक करेंगे आपको यहां पर सिंपल लोगिन करना है नीची आएंगे यूजर एरिया में और यहां पर आपने जो मोबाइल लंबर अपना डाला था रजिस्टर करते समयं मोबाइल लंबर लॉग इन करने के बाद आपके सामने यूजर परफाइल आ जाएगा यहां पर आपको दिखा रहा है कि आपने कितना परसेंट अपने परफाइल को बनाया है और यहां पर आप देख सकते हैं तीन स्टेप आपको फोलो करने जिसमें आपने मोबाल वेरिफिकेशन कंप्लीट कर लिया है और पहला जो स्टेप है और प्रस्नल डीटेल यह पेंडिंग है और डॉकमेंट जो है पेंडिंग है तो सबसे पहले आपको प्रस्नल डीटेल फिल करना होगा तो इस पर क्लिक करेंगे प्रस्नल डीटेल में आपको अपना यूजर परफाल बनाना होता है जिसम उसके बाद आपको अपना यहां पे address डालना है जी अद्रस में भी आप है थीक है उसके बाद आपको अपना state यहां से चुन लेना है और district यहां से चुनेंगे और यहां pin को डालेंगे और save पे click करेंगे थीक है प्रस्जाप्स डिटेल यहां पे complete हो चुका है और mobile verification complete हो चुक प्रफाइल कंप्लीट होगा उसके बाद आपके सामने रीक्वेश्ट फोर इपास का एक उप्षन रहेगा जहां से आपको अपना से आपको अपना डिष्टिक को सरेट करना है जो भी डिष्टिक से आप और उसके बाद टाप ऑं ईपास कोड़ों यहां पको चार टाप मेंगे और से घ्ली करें गें उसके बार आपको यहां पर पूरा detail को feel करना है, कहां से आप जा रहे हैं, कहां आप तक आपको जाना है, कब आना है, तो इसको ध्यान सी देखना है, तो यहां पर आपको current address, अभी जहां अभी आप है, जहां सा आपको जाना होगा, उस जगा का address यहां पर पूरा feel करेंगे, उसके बाद visiting state आप कि सह मिना रहें तो फिलाल हम जारेखन में किसी अलगoplस्टिक में जा रहे तो यहां पर हम मैं चुनेंगे अगर IT को जाने को starting's सब्सकों करते हैं तो यहां पर कहा घो रहे किस BL Je led कर के लिए जा रहे हैं या फिर कोई गौवर्मेंट इंप्लोई हैं फूड खरीद ही के लिए जा रहे हैं मतलब यहां आप देख लेंगे अलग अलग टाइप से सारा कटेगरी दिया हुआ ठीक है तो हम यहां पर एक कटेगरी को सलेट करते हैं टाइप ऑफ जर्नी आप वन वे या फिर आपको सिर्फ जाना है या फिर रिटन भी आना है ठीक है तो आप यहां पर विजिट एंड रिटन दोनों चीज आपको अगर है आपको जा के आना है तो आप यह चुनेंगे और शिर्फ जाना है या फिर शिर्फ आना है तो आप वन वे चुनेंगे ठीक है तो हमा रिक्वेस्ट सेडूल अप्टू मतलब किस डेट में आपको रिटेन आना है तो अगर सेम डेट में आना है तो सेम यहां सुनेंगे और किसी अलग डेट में आनी तीन चार दिन तो आप अपने ही साब से यहां पर देख लेंगे जैसे कि 16 तारिक से 10 तारिक को अपको वापस आ जाना है दस से अगर 11 होगा तो यह माईनी नहीं रहेगा चलाएंड रध हो जाएगा ठीक है तो हमें सेम डेट माईनी नहीं रखता है तो आप अपने ही साब से इसको आप सेलेक्ट कर लेंगे ठीक है ुई बाद आपको टा अपको विघ्स विजयर करना आप ट्मण जा रहा है या फिर फॉव्यलर से फॉडश्म फॉड़ चुनेंगे और तू उप विजयर् चुनेंगे ओम तू टू विजयर्षक बाद नंबर ऑफ परसन फॉड़ विजयर्म में इतन परसन हिन सकता है जिस ही सभी declaration को checkbox करेंगे ठीक है और last में आपको agree and proceed करना तो आपको सेक्सफफुल का message मिल गया इसे okay करेंगे successful हो जाने के बाद आप ऑपyour dashboard के side में आएंगे और E-pass में आएने के बाद आप view E-pass पे click करेंगे तो आपका सारह information पर यहां जाएगा इपास आपका तुरंत अभी ततकाल में जनरेट हो जा रहा है तो आपको करना क्या है इपास डाउनलोड करने के लिए डाउनलोड इपास पर आएंगे और यहां पर आपको व्यू पर क्लिक करना है व्यू पर क्लिक करने के बास दुबारा से आपको जारखन इपास यहां पर झाल